श्री अरविंद केजरीवाल जी को सीबीआई ने पूछताछ के लिए बुलाया है और जैसे ही पूछताछ के लिए अरविंद केजरीवाल जी को बुलाया गया, ऐसा प्रतीत होता है कि अरविंद केजरीवाल जी जो अपने आप को पूर्व उप मुख्यमंत्री एक्यूज्ड नंबर वन manish sisodia को कट्टर ईमानदार का सर्टिफिकेट देते थे, डर के मारे थरथर कांपने लगे हैं। पापी आप पार्टी जो कि पूरी तरह से भ्रष्टाचार में लिप्त है,
वो कारण है कि 75 साल के बाद आम आदमी पार्टी ने इस देश को एक ऐसी उम्मीद दी है जो कि कोई पार्टी नहीं दे पाई। गुजरात के अंदर 30 साल से bjp की सरकार है, उसमें 12 साल प्रधानमंत्री मोदी जी खुद वहां पे मुख्यमंत्री रहे। 30 साल के अंदर ये एक सरकारी स्कूल ठीक नहीं कर पाए, एक भी, एक भी सरकारी स्कूल ठीक नहीं कर पाए। जब मोदी जी को फोटो खिंचवाने के लिए सरकारी स्कूल में जाना था तो एक टेम्पोरेरी क्लास, एक टेंट के अंदर टेम्पोरेरी क्लास बनानी पड़ी इनको फोटो खिंचवाने के लिए। फोटो खिंचवाने लायक सरकारी स्कूल भी नहीं बना पाए। और 5 साल के अंदर दिल्ली के हमने सारे सरकारी स्कूलों का कायाकल्प कर दिया। 5 साल के अंदर हमने सारे सरकारी स्कूल ठीक कर दिए। इस देश के लोगों को आम आदमी पार्टी ने एक उम्मीद दी है।
ये बात अब जग जाहिर हो चुकी है। शराब घोटाले के किंगपिन अगर कोई हैं तो वो आप ही हैं। और ये ऐसे ही नहीं कहा जा रहा है, ये इसलिए कहा जा रहा है कि अभी तक जो विवेचना हुई है, जो अभी तक जांच हुई है, उससे यह स्पष्ट हो गया है कि आपकी पार्टी जहां पत्ता भी नहीं हिलता आपसे बिना पूछे, तो ये जो शराब घोटाला हुआ है ये आपके इशारे के बिना कैसे हो जाएगा? ये ठीक है कि आपको लगता है कि भ्रष्टाचार के शतरंज के किंग आप हैं, लेकिन दिल्ली की जनता ये जान गई है कि शराब घोटाले के किंगपिन आप ही हैं। मोहरे arrest हुए, arrest हुआ शतरंज का हाथी, arrest हुए अरविंद केजरीवाल के भ्रष्टाचारी साथी।
इस सारी जांच करने के बाद, एक साल जांच करने के बाद ये आरोप लगाते हैं कि 100 करोड़ रुपए की रिश्वत ली गई और दी गई। वो 100 करोड़ रुपया कहां है? एक नया पैसा, एक नया पैसा कहां है वो 100 करोड़ रुपया? सब इतनी 400 से ज्यादा रेड हो चुकी हैं। manish sisodia जी के घर पे रेड हो गई, इतने सारे दूसरे लोग, वो पैसा मिल है कहां? एक नया पैसा नहीं मिला 100 करोड़ रुपए का, ना कोई ज्वेलरी मिली, ना कोई मनीष जी के घर पे गद्दे भी फाड़ दिए इन्होंने, उनके गांव भी हो आए, उनके बैंक लॉकर भी छान मारे, कुछ नहीं मिला 100 करोड़ में से। फिर आरोप लगाया कि 100 करोड़ रुपया गोवा के चुनाव में इस्तेमाल हुआ है जी। गोवा के हमारे जितने वेंडर्स थे जिनसे हमने काम कराया था, सारे वेंडर्स पे रेड मार चुके हैं लोग, सारे वेंडर्स को इन गिरफ्तार कर करके स्टेटमेंट ले चुके, वहां कुछ नहीं मिला, सारी पेमेंट चेक से हुई है हमारी, सारा हिसाब किताब इलेक्शन कमीशन को दिया हुआ, वहां भी कुछ नहीं मिला। गोवा चुनाव के अंदर इनको धेला नहीं मिला, तो पैसा गया कहां?
ये जो शराब नीति बनाई गई, इसके लिए एक कैबिनेट की बैठक होती। ये हुई 5 फरवरी 2021 को। कैबिनेट की बैठक की अध्यक्षता मुख्यमंत्री के तौर पर आप कर रहे थे और आपने एक जीओएम का गठन किया। एक्सपर्ट कमेटी की रिपोर्ट का अध्ययन करने के बाद सिफारिश दे। इस जीओएम में एक्यूज नंबर वन कट्टर बेईमान, जिनको आप कट्टर ईमानदार का सर्टिफिकेट दे रहे थे, वो थे। इनकी बेल नहीं हुई है, manish sisodia की बात कर रहा हूं। सत्येंद्र जैन थे, पूर्व स्वास्थ्य मंत्री, दस महीने से जेल में है, इनको भी आपने कहा था कट्टर ईमानदार है। तो पहला सवाल यह है arvind kejriwal जी, ये बताइए, दिल्ली के मुख्यमंत्री आप, जिस मीटिंग में ये शराब घोटाला पूरी तरह से रचित होता है उसकी अध्यक्षता आप कर रहे हैं, आप पे गाज क्यों नहीं गिरनी चाहिए? और इसीलिए कहूंगा, जैसे जैसे जुड़ रही है कड़ी, arvind kejriwal पास आ रही है हथकड़ी।
75 साल के भारत के इतिहास में किसी एक पार्टी को इतनी बुरी तरह से टारगेट नहीं किया गया जिस तरह से आम आदमी पार्टी को ये लोग टारगेट कर रहे हैं। नंबर 2 को गिरफ्तार कर लिया, नंबर 3 को गिरफ्तार कर लिया, और उनको गिरफ्तार करने का तो मकसद इनका यही था कि मेरे, मेरी गर्दन तक पहुंचना।
तो अब ये मेरे पीछे पड़े हैं, मुझ तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। किसी पार्टी को इस तरह से नहीं टारगेट किया गया जिस तरह से आम आदमी पार्टी को टारगेट किया गया।
कि अरविंद केजरीवाल का एक ही काम है, लूट खसोट भ्रष्टाचार। और यह कहना गलत नहीं होगा, हर बोतल पर तेरा निशान, हर बोतल पर तेरा निशान, जनता बोले अरविंद केजरीवाल कट्टर बेईमान, कट्टर बेईमान है अरविंद केजरीवाल। और दुख की बात क्या है, ये पांच सवाल जनता के सवाल है। अगर हिम्मत हो अरविंद केजरीवाल में, पांच में से एक चुन के एक का उत्तर दे दे, एक का। ये भ्रष्टाचारी उत्तर नहीं देगा।
तो मैं मोदी जी को कहना चाहता हूं, मोदी जी अगर केजरीवाल भ्रष्टाचारी है तो फिर इस दुनिया के अंदर कोई ईमानदार नहीं है। मुद्दा भ्रष्टाचार है ही नहीं, मुद्दा भ्रष्टाचार की जांच है ही नहीं, मुद्दा शराब घोटाला है ही नहीं। ऐसा शख्स देश का प्रधानमंत्री जो सर से लेके पैर तक भ्रष्टाचार के अंदर डूबा हुआ है, उसके लिए भ्रष्टाचार मुद्दा कैसे हो सकता है? पिछले मन-, मार्च के आखिरी हफ्ते के अंदर मैंने इतने सारे असेंबली के अंदर इतने सारे गिनाए थे भ्रष्टाचार जो इन्होंने किए हैं, इतने भ्रष्टाचार गिनाए थे इन्होंने। तो मेरे को तभी कह दिया था उस दिन, जिस दिन असेंबली में मैंने स्पीच दी थी, शाम को संजय सिंह का मैसेज आया कि, कि अर-, अरविंद जी अब अगला नंबर आपका है। <laughs> कल सत्यपाल मलिक जी ने एक इंटरव्यू दिया, मैं वो सुन रहा था। सत्यपाल मलिक जी ने कहा मोदी जी को भ्रष्टाचार से कोई परहेज नहीं है। ये मैं तो नहीं कह रहा हूं, ये तो उनके अपने गवर्नर कह रहे हैं।
देखिए, कट्टर बेईमानों को लगता है, इन्हें गुमा है कि हम कानून से ऊपर हैं और हमें यकीन है कि कानून का हाथ आपकी गर्दन तक भी पहुंचेगा। और ये क्यों कह रहा हूं? ये इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जो इस जजमेंट में बात आई है वो पढ़ देता हूं आपके समक्ष। Thus, it is clear from the above discussion that the applicant had played the most important, most important and vital role in the above criminal conspiracy, and he had been deeply involved क्या सामने आया? मोस्ट इंपॉर्टेंट, सबसे अहम भूमिका निभाने वाले कट्टर बेईमान पूर्व उप मुख्यमंत्री, एक्यूज नंबर वन, जेल की सलाखों के पीछे बेल रिजेक्टेड manish sisodia। साथ में बहुत गहरी जड़ें इस शराब घोटाले में जो हैं, ये जड़ें manish sisodia ही थे। लेकिन इन जड़ों को पानी किसने दिया? ये बाग बगीचा किसका है? यह तो अरविंद केजरीवाल का है।
सो ईडी ने और सीबीआई ने झूठा, झूठ बोल के ओथ पे, एफिडेविट पे court को गुमराह किया और झूठा सबूत उन्होंने court के सामने पेश किया, क्योंकि सच तो कुछ मिला नहीं, कुछ था ही नहीं, शराब घोटाला कुछ है ही नहीं, तो निकाले क्या? तो उन्होंने झूठ बोल के manish sisodia को फंसाने की कोशिश की, court को झूठ बोला। अब ये रोज किसी ना किसी को पकड़ लेते हैं, किसी ना इसको गिरफ्तार कर लिया, उसको गिरफ्तार कर लिया, ये कर लिया। एक कोई चंदन रे, और उनको टॉर्चर कर करके, धमकियां दे दे के, मेंटली टॉर्चर करके, फिजिकली टॉर्चर करके, थर्ड डिग्री करके उनसे केजरीवाल का नाम ले लो, manish sisodia का नाम ले लो, इनको फंसाओ, उनको किया जा रहा है।